चौथी पास राजा किस-किस ने सुनी है ये कहानी इस कहानी का महतम्य है कि इस कहानी को जितनी बार सुनोगे जितनी बार सुनाओगे उतनी भगवान की कृपा आपके परिवार के उपर बरसेगी इस कहानी का जितना प्रचार प्रसार करोगे उतना देश की तरक्की होगी उतना समाज की तरक्की होगी तो जिन लोगों ने कहानी सुनी है वो भी बड़े ध्यान से दुबारा सुनना अच्छे से सुनना और इसका खूब प्रचार-प्रसार करना ये कहानी एक राजा की है एक चोथी पास राजा की कहानी है एक एहंकारी राजा की कहानी है एक भरच्टाचारी राजा की कहानी है आप लोगों ने राजा और राणी की कई कहानियां सुनी होंगी इस कहानी में राजा तो है राणी नहीं है तो एक महान देश था, कई हजार साल पुराना देश, उस देश के एक गाउं में एक बच्चा पैदा हुआ, बहुत करीब घर में एक बच्चा पैदा हुआ, तो जैसे गाउं के अंदर बच्चा पैदा होने पर जोट्षी आते हैं, जोट्षी आके बच्चे का भविश्य बताते हैं, ऐसे गाउं का जोट्षी आया, उसने बच्चे की कुंडली देखी, और बच्चे की मा को बोला, कि माई, तेरा बेटा बड़ाओ के बहुत बड़ा समराठ बनेगा, माई को समझ नहीं आया में इतनी गरीब, मेरा परिवार इतना गरीब, मेरा बेटा समराठ कैसे बनेगा, खैर बच्चा धीरे धीरे बड़ा होने लगा गाउं के सरकारी स्कूल में उसका एडिमिशन करा दिया उसका पढ़ने लिखने में मननी लगता था पढ़ते पढ़ते क्लास करते करते चौथी में आके उसने नाम कटवा लिया उसका पढ़ाई लिखाई में मनने लगता था बगल में गाउं के बगल में एक रेलवे स्टेशन था घर में बहुत करीबी थी वो बच्चा वहाँ स्टेशन पे जाके चाए बेचने लगा चाए बेच के अपना गुजारा करता था वो भाशन बहुत अच्छा देता था बच्चपन से ही बड़ा अच्छा भाशन देता था गाउं के लड़कों को इकठा कर लेता और भाशन देना चालू करता धीरे धीरे आसपास के गाउं में फैल गया कि ये बच्चा भाशन बड़े अच्छे देता है आस पास के लड़के भी कठे हो गए और जो मर्जी टॉपी को भाशन देना चालू कर देता था और रुपता ही नहीं था घंटों घंटों तक भाशन देता रहता था बच्चा बड़ा हुआ, जोट्री ने कहा था, बड़ाओ के बच्चास महान देश का सम्राट बन गया लेकिन राजा तो अनपड़ था, उसे तो कुछ आता नहीं था, अफसर आते उस अनपड राजा से जहां मर्जी साइन करा लेते वो राजा अनपढ़ था उसे लगता था मैं अगर अफसरों से पूछूंगा तो मेरी कमजोरी सब के सामने प्रकट हो जाएगी अफसरों को लगेगा मेरे को कुछ आता नहीं है अफसर जो मर्जी लेके आते थे वहाँ साइन कर देता था दीरे दीरे पूरे देश के अंदर फैल गया कि राजा अनपढ़ है राजा अनपढ़ है राजा को बड़ा बुरा लगने लगा तो राजा ने कहीं से एक फर्जी डिगरी का जुगाड कर लिया एक फर्जी डिगरी का जुगाड कर लिया एम्मे की डिगरी का और राजा बोला मैं एम्मे हूँ पर सच्चा ही तो पूरे देश को पता थी राजा तो अनपढ़ था धीरे धीरे राजा एहंकारी भी होता गया एहंकारी राजा और उपर से अनपड़ जो मर्जी उस राजा के पास जाता और राजा से कुछ भी पास करा के ले आता एक बार कुछ लोग गए राजा को बोले जी नोट बंदी कर दो नोट बंदी करने से भ्रष्टाचार खतम हो जाएगा अतंकवाद खतम हो जाएगा राजा को कुछ समझ नहीं आया राजा की खूब चमची मारी उन्होंने नोट राजा ने एक दिन शाम को टीवी पे आके आठ बजे नोट बंदी कर दी पूरे देश का बेडा गर को गया दोस्तों लंबी लंबी बैंकों के सामने लाइने लग गई कई लोग मर गए दुकाने बंदो गई रोजगार बंदो गई बड़ी बड़ी इंडस्ट्री बंदो गई पूरे देश का बेडा गर को गया फिर एक दिन कोई आके बोला जी दोजार का नोट ले आओ राजा दोजार का नोट ले आया चार साल बाद कुछ लोग आके बोले जी दोजार का नोट बंद कर दो राजा ने दोजार का नोट बंद कर दिया राजा खो अकल तो थी नी बेकूफ था, नन पड़ था कभी दोजार का नोट चालू करता था कभी दोजार का नोट बंद करता था एक बार कुछ लोग आके बोले जी ये किसानों के कानून बना दो इस कानून से किसानों का भला होगा राजा ने कानून बना दिये पूरे देश के किसान सड़कों पे उतर आए साड़े साथ सो किसान मर गए अंदोलन में और एक साल के बाद राजा को वो तीनों कानून वापस लेने पड़े एक बार उस देश के अंदर बहुत बड़ी महमारी फैल गई चारों तरफ महमारी फैल गई लोग मरने लगे किसने आके बोला जी थाली बजवाओ तो देश ठीक हो जाएगा तो राजा ने पूरे देश में थाली और चम्मच बजवा दिये महमारी तो नहीं बची महमारी तो फैली रही किसी ने आके कहा जी डॉक्टरों के जरूर्त पड़ेगी दवाईयों के जरूर्त पड़ेगी इंजेक्शन के जरूर्त पड़ेगी तब महमारी रुकेगी राजा अपने दोस्तों का बड़ा ख्याल रखता था उसके दोस्त थे एक दोस्त ने दस हजार करोड रुपे चोरी कर लिए राजा ने उसको देश से भगा दिया दूसरे दोस्त ने बीस हजार करोड चोरी कर लिये राजा ने उसको भी देश से भगा दिया पर एक दोस्त ऐसा था जिससे राजा की जादा ही दोस्ती थी कौन था उसको उन्होंने सारे एरपोर्ट बेच दिये सारे जहाज बेच दिये, सारे सीपोर्ट बेच दिये, उन्होंने आसमान बेच दिया, जमीन बेच दिये, राजा ने, खदाने बेच दिये, उस राजा, उस दोस्त पे राजा महरवान था, राजा का एक और दोस्त था, वो दोस्त इतना गंदा था कि उसने कुछ खिलाडी महिलाओं के साथ बत्तमीजी करी लेकिन राजा ने दोस्ती नी छोड़ी मजाल जो उस दोस्त के उपर कोई आँचा जाए राजा उस दोस्त के साथ खड़ा रहा लेकिन उसने खिलाडीयों का समय राजा का एक और दोस्त था उस दोस्त ने किसानों के उपर गाड़ प्रती नहीं छोड़े इस बात पे दाद देने पढ़ेगी कि राजा दोस्त बाज था एक नंबर का दोस्त बाज था कि चार तरफ अत्या चारो गया चारों तरफ देश के अंदर इनके अपने लोग जो थे वह बलातकार करने लगे गलत काम करने लगे हाहाकार मच गया जो राजा के खिलाफ बोलता राजा उसको पकड़ के जेल में डाल देता एक दिन एक पत्रकार ने काटून बना दिया राजा के खिलाफ उस पत्रकार का उठा के जेल में डाल दिया एक दिन एक किसी पत्रकार ने उनके खिलाफ कुछ लिख दिया राजा के खिलाफ आउडर करता था राजा उसको बक्षता नहीं था चारो तरफ अत्याचार महंगाई बेरोजगारी उपर आसमान में देवता ये सब देख रहे थे कि प्रिथवी के उपर कितना घंगोर अत्याचार हो रहा है सारे देवता इकठे हुए देवताओं ने मीटिंग करी सारे देवता मिलके शिवजी महराज जी के पास गए और कहा महराज कुछ करो पृथवी के ओपर अन्याय हो गया अत्याचार हो गया चारो तरफ बलतकार चारो तरफ हाहाकार मचा हुआ है जनता परेशान हो रही है पृथवी जी माशिव जी महाराज जी ने अपनी तीसरी आँख खोली और दोस्तों यहाँ प्रचंड पृथवी के ऊपर अजीब अजीब घटनाएं घटने लगी अजैन के अंदर महाकाल की छे सबत्रिशियों की बड़ी-बड़ी दस फुटा भारी-भारी मोर्तियां थी एक दिन बारिश ओर तुफान आया और छे की छे मोर्तियां तूट गई लोगों ने कहा बड़ा अप्शकोन हो रहा है बड़ा अप्शकोन हो रहा है एक दिन एक ट्रेन एक्सिडेंट हो गया धाइसों से ज्यादा लोगों की मौत हो गई लोगों ने कहा बड़ा अप्शकोन हो रहा है और एक दिन घंघोर बारिशाई तुफान आया उपर से पड़े हो जाओ और इस एहंकारी राजा के खिलाफ सब लोग मिलके आवाज उठाओ भगवान आपके साथ है और उसके बाद दोस्तों सोही हुई जन्ता जाग गई और एक साल के अंदर उस एहंकारी राजा का राजपाट जन्ता ने उखाड के फेंक दिया और उसके बाद वो महांदेश दिन दूनी राजचोगनी प्रगती करने लगा ये कहानी बड़ी पवित्र कहानी है इस कहानी को सुनने से और सुनाने से परिवार का समाज का और देश का बहुत भला होता है इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाईए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे सुन सकें इसे समझ सकें अंत में आप से एक ही विंति है अगली बार वोट डालने जाओ तो ऐसे आदमी को वोट डालना ऐसे आदमी को प्रधानमंत्री बनाना जो कम से कम इतनी तो समझ रखता हो कि 2000 का रो नोट कैंसल करना है कि चालू करना है झालू करना है